वीडियो को लाइक करें, ऐसे ही दवाओं से जुड़े वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करें।
नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही सुपीरियर क्वालिटी की antifungal cream के बारे में, जिसका नाम है luliconazole cream. आज हम जानेंगे कि ये क्रीम कौन सी कैटेगरी की दवा है, इसके कौन-कौन से पॉपुलर ब्रांड नेम मार्केट में आते हैं, इस दवा का उपयोग कहां-कहां किया जाता है, इसके क्या-क्या साइड इफेक्ट है, इस क्रीम को लगाने का सही तरीका क्या है और ये क्रीम हमारे शरीर पर किस तरीके से कार्य करती है। तो वीडियो को अंत तक देखें जिससे कि आपके सारे कंसेप्ट क्लियर हो सके। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन अवश्य दबाएं, जिससे नई-नई जानकारी आपको हमेशा मिलती रहे। तो चलिए यहाँ से आज कुछ नया सीखते हैं। दोस्तों, luliconazole एक प्रकार की एजोल ग्रुप की एंटी फंगल दवा है जो कि फंगस infection को खत्म करती है। ये दवा फंगस के अंदर अर्गोस्टेरॉल को बनने से रोकती है, जो कि फंगस की सेल वाल बनाने के लिए बहुत ही आवश्यक होता है। इसके बिना फंगस की ग्रोथ खत्म हो जाती है और फंगस खत्म हो जाती है। तो दोस्तों, ये इस तरीके से अर्गोस्टेरॉल की सिंथेसिस को रोककर fungal infection को खत्म कर देती है। दोस्तों, अगर हम बात करें इसके प्रमुख ब्रांड नेम के बारे में तो वो है Macloeds pharmaceuticals की Lulimac, Sun phrmaceuticals की Lulifin, Intas pharmaceutical की Lulibet, Emcure pharmaceutical की एमलज और Aristo Pharmaceuticals की Luliderm. इसके अलावा ये Lulituf, Lulicare, Fungil आदि नामों से भी मार्केट में अवेलेबल है। दोस्तों, ये दवा आपके एरिया वाइज व डॉक्टर वाइज अलग-अलग ब्रांड नेम से मिलेगी। आप इसकी जेनेरिक फॉर्म भी काम में ले सकते हैं। अगर हम luliconazole 1% weight by weight की बात करें तो ये luliconazole cream, luliconazole lotion और luliconazole सोप के रूप में आती है। इस वीडियो में हम luliconazole cream के बारे में ही बात करेंगे। दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं इस क्रीम के उपयोग के बारे में। इसका सबसे पहला उपयोग athelets foot में किया जाता है। दोस्तों, athelets foot आमतौर पर पैर की उंगलियों के बीच से होता है। athelets foot को टीनिया पीडिस भी कहा जाता है। यह आमतौर पर उन लोगों में देखा जाता है टाइट शूज पहनते हैं। इसमें त्वचा पर दानों का आना, खुजली होना, चुभन और जलन होना रहता है। ये एक प्रकार की कम्युनिकेबल डिजीज है जो दूषित फर्श, तौलिए या फिर कपड़ों के माध्यम से भी फैल सकती है। दोस्तों, athelets foot की वजह से ड्राइनेस और पंजों की स्केलिंग भी हो सकती है जो कि पैर के ऊपरी ओर फैलती है।
दोस्तों, इसका दूसरा उपयोग है Jock itch disease में। यह बीमारी नमी वाले मौसम में ज़्यादा होती है और इसे टीनिया क्रूज भी कहा जाता है। जिन लोगों को बहुत अधिक पसीना आता है या जिनका वजन अधिक होता है उन्हें इसके होने की संभावना अधिक रहती है। इसमें त्वचा पर गोलाकार लाल खुजली वाले दाने बन जाते हैं। ये जनरली शरीर के ढके हुए हिस्सों जैसे जननांगों के पास, जांघों के पास या काख में अधिक देखे जाते हैं। दोस्तों, इसका अगला उपयोग है रिंग वॉर्म या फिर दाद में, जिसे टीनिया भी कहते हैं। ये त्वचा पर गोल व लाल चकत्ते के रूप में उभर कर होता है। दाद की जगह से बाल का झड़ना, खुजली का होना, घाव या अन्य लक्षण हो सकते हैं। दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं कि इस दवा को किस तरीके से काम में लिया जाता है। जब कभी भी ये दवा काम में लें तो उससे तुरंत पहले अपने हाथों को अच्छी तरीके से धो लें और उसके बाद जहाँ पे भी अफेक्टेड एरिया है वहाँ पे एक पतली सी लेयर बना लें। इसे दिन में दो बार लगाया जा सकता है। इसे सात दिन से लेकर चौदह दिन तक लगाया जा सकता है। दोस्तों, इस दवा को आँख, नाक या मुंह में जाने से बचाएं। अगर अचानक ये वहां चली भी जाए तो खूब सारे पानी से उस एरिया को धोना चाहिए। दोस्तों, इस दवा को लगाने के बाद भी अपने हाथों को अच्छे से साबुन से साफ करें। ये दवा दो वर्ष से ऊपर के बच्चों के लिए बहुत ही सेफ मानी जाती है। दोस्तों, जनरली इस दवा के बिल्कुल कम साइड इफ़ेक्ट देखे गए हैं। फिर भी किसी किसी व्यक्ति के अंदर जहां पर यह दवा लगाई जाती है उस एरिया में एलर्जी, इचिंग, रेडनेस, स्किन में खिंचाव या फिर आंखों में जलन तक हो सकती है। दोस्तों, इसके अलावा कुछ भी आपको इसके साइड इफ़ेक्ट नज़र आए तो तुरंत ही इस दवा को लगाना बंद कर अपने डॉक्टर से ज़रूर मिलें और डॉक्टर की सलाह लें। तो दोस्तों, ये थी जानकारी luliconazole cream के बारे में। जब भी कोई दवा लें तो अपने डॉक्टर की सलाह से ही लें। इसी तरीके के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन अवश्य दबाएं, जिससे नई-नई जानकारी आपको सही समय पर मिलती रहे। एक बार फिर मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।